हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करने वाले हैं दोस्तों इस Video में Bajaj Housing Finance के आईपीओ को लेकर। Bajaj Housing Finance IPO आपको पता ही है अब ओपन होने वाला है मंडे से, तो डेफिनेटली काफ़ी कम समय बचा है, बिल्कुल मंडे से ओपनिंग होने वाली है। लेकिन इस आईपीओ को लेकर नो डाउट काफ़ी सारे डाउट्स अभी भी है बहुत सारे इन्वेस्टर्स के मन में, और आई थिंक वो डाउट्स स्वाभाविक सी बात है होंगे भी। तो इसलिए दोस्तों इस Video में हम वो सारे डाउट्स को क्लियर करने वाले हैं। ये इंपॉर्टेंट बातें भी आपको बताऊंगा कि कौन-कौन जो एलिजिबल है उनको पक्का पता चल जाएगा कि आप एलिजिबल है या फिर नहीं। तो आप Video को पूरा ज़रूर देखिएगा, इस पर हम बा-, हर बात करेंगे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अप्लाई करना कैसे है ये भी तो पता होना चाहिए, तो उसके बारे में भी हम इस Video में समझ जाएंगे, राइट। तो Video को आप लोग पूरा ज़रूर देखना, लेकिन उससे पहले अभी तक दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों 9 तारीख से आईपीओ ओपन होगा, आपको सबको पता ही है। 70 रुपीज़ का कंपनी ने प्राइस बैंड रख रखा है, 214 शेयर्स का लॉट साइज है, काफ़ी बड़ा इशू है 6560 करोड़ का, राइट। अब इस आईपीओ के अंदर दोस्तों जो सबसे बड़ी बात है, तीन कैटेगरीज तो है ही, क्यूआईबी, रिटेल और एचएनआई, लेकिन साथ-साथ एक और बड़ी कैटेगरी आ चुकी है जिसका नाम है शेयर होल्डर और एम्प्लॉय कैटेगरी। हम बात सिर्फ शेयर होल्डर के बारे में करेंगे बिकॉज एम्प्लॉय के बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं है। इंपॉर्टेंट बात क्या है, शेयर होल्डर के लिए सबसे बड़ी बात क्या है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, कंपनी इस आईपीओ के अंदर लाई है कौन सा Shareholder Quota या फिर शेयर होल्डर कैटेगरी आप कह सकते हैं। और शेयर होल्डर कैटेगरी के लिए कंपनी ने करीबन 500 करोड़ शेयर्स जो है वो बेसिकली रिजर्व रखे, यानी 500 करोड़ के शेयर्स। याद रखिएगा पूरा इशू कितने का है, 6560 करोड़ का। इसमें से 500 करोड़ रुपीस जो है वो बेसिकली कंपनी ने शेयर होल्डर्स के लिए रख रखे। तो आप समझ सकते हैं शेयर होल्डर के पास कितना यहाँ पर अच्छा मौका है एक और कैटेगरी में पैसा लगाने का। क्यों? क्योंकि शेयर होल्डर कैटेगरी वाले जो होंगे उनके पास दो कैटेगरी होगी अप्लाई करने में। कैसे अप्लाई करनी होगी वो आपको बता दूंगा अभी आगे। लेकिन सबसे पहले कौन कौन अप्लाई कर सकता है, देखिए अप्लाई वही कर सकते हैं जो बेसिकली या तो इंडिविजुअल्स है या उनका एच यू एफ है, एच यू एफ यानी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, और जो पब्लिक इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं ऑफ इट्स प्रमोटर्स। अब सबसे बड़ी बात तो पहली बात एलिजिबल है कौन, ये बात ध्यान रखिएगा। बजाज फाइनेंस जो है वो 100% स्टेक रखती है Bajaj Housing Finance के अंदर, और बजाज फिनसर्व जो है वो बेसिकली होल्ड करता है 51.34% स्टेक इन बजाज फाइनेंस। तो ये जो दोनों कंपनीज है, कौन कौन सी, पहली कंपनी तो हो गई बजाज फाइनेंस, राइट, और दूसरी कंपनी हो गई बजाज फिनसर्व। ये दोनों कंपनी के शेयर होल्डर्स बेसिकली याद रखिएगा एलिजिबल रहेंगे किसके अंदर, ये दोनों कंपनी के शेयर होल्डर्स एलिजिबल रहेंगे in Bajaj Housing Finance as a shareholder category, क्योंकि ये दोनों कंपनी दोस्तों इस कंपनी की प्रमोटर है। ये बात ध्यान रखिएगा। बजाज फाइनेंस 100% स्टेक रखता है Bajaj Housing Finance के अंदर, और बजाज फिनसर्व का स्टेक है करीबन 51.34% बजाज फाइनेंस में। तो आप समझ सकते हैं कि जो सबसे मान लीजिए यहाँ पर सबसे जो बड़े हैं वो कौन है, वो है बजाज फिनसर्व, राइट। अब क्योंकि बजाज फाइनेंस 100% स्टेक रखता है किसमें, Bajaj Housing Finance में, और बजाज फिनसर्व क्या है, बजाज फिनसर्व है प्रमोटर बजाज फाइनेंस का, इसीलिए बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व दोनों के शेयर होल्डर्स के लिए यहाँ पर मौका है किस आईपीओ में लगाने का as a shareholder category Bajaj housing finance में। कितने शेयर होने ज़रूरी थे? अगर दोस्तों आपके पास एक शेयर भी था तब भी आप एलिजिबल हैं किसके अंदर, शेयर होल्डर कैटेगरी के अंदर। अब सबसे ये समझ में आ गया आपको। अब समझते हैं कि कौन सी तारीख को हमारे पास शेयर होना ज़रूरी था कि मैं शेयर होल्डर कैटेगरी में लगा दूंगा। तो ये बात ध्यान रखिएगा, जो कंपनी अपना आईपीओ लेकर आई है वो आईपीओ की आरएचपी जो फाइल की गई है वो कब फाइल की गई है, थर्टीएथ ऑफ अगस्त, ठीक है। 30 अगस्त को दोस्तों कंपनी ने आरएचपी फाइल करी है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, अगर आपके 30 अगस्त को आपने शेयर खरीदा था तो आप एलिजिबल नहीं हैं। अगर आपने 30 अगस्त से पहले शेयर खरीद लिया था, यानी आपने शेयर खरीदा था ऑन ट्वेंटी नाइन्थ या उससे पहले, और आप होल्ड करते हैं कब तक, जब कंपनी ने आरएचपी फाइल करी है तब तक, तो दोस्तों आप एलिजिबल रहने वाले हैं किसके अंदर, शेयर होल्डर कैटेगरी के अंदर। ये ध्यान रखिएगा कि जो कंपनी है, जो SEBI का रूल है, those who held the parent company share on the filing date of RHP would be eligible to apply for the subsidiary company under the shareholders quota. Thus, as of August 30, 2024, those who held shares of Bajaj Finance and Bajaj Finserv in their demat accounts are eligible to apply under the shareholder quota of Bajaj Housing Finance. समझ गए? यहाँ पर आपके पास 30 अगस्त को नहीं, 30 अगस्त से पहले शेयर होना चाहिए था। 30 अगस्त को अगर खरीदा है, 30 अगस्त वाले क्यों एलिजिबल नहीं है? Because ये बात ध्यान रखिएगा, हमेशा शेयर आते हैं टी प्लस वन में, राइट। तो आपको ट्वेंटी नाइन्थ को खरीदना ज़रूरी था, तो आपने अगर नहीं खरीदा है ट्वेंटी नाइन्थ को या फिर आपने 30 को खरीदा है, सिंपल सी बात है, 30 वाले तो एलिजिबल नहीं है, साफ बात। ट्वेंटी नाइन को खरीदा है तो आप एलिजिबल 100% है। अगर आपके पास नहीं आया, क्या इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, वो है मेल। जी हाँ, जो भी शेयर होल्डर कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं उनके पास मेल जा चुका है। आपको मैं मेल दिखा देता हूँ किस तरीके से आया होगा। आपके पास नहीं आया और अगर आपने अभी तक चेक ही नहीं किया तो बात अलग है, और अगर यहाँ पर नहीं आया तो उसके आप समझ जाइए कि आप एलिजिबल नहीं है, क्योंकि मेल सबको जा चुके हैं। तो देखिए ये है डेट, ये डेट है जो आया है सबको मेल ऑन सिक्स्थ ऑफ सितंबर। और किस तरीके से मेल आया होगा, मेल इस तरीके से आया होगा, यहाँ पे आपका नाम लिखा होगा, name of the shareholder, और इधर दोस्तों आपका नाम लिखा होगा, राइट। अभी मैंने यहाँ पे नाम को जो है वो चेंज कर दिया है। इसके ऊपर आपका देखिए folio number, D P I D, client I D सब लिखा हुआ होगा। तो यहाँ पर जाकर आपको पता चल जाएगा, राइट। इधर लिखा हुआ है dear shareholder, this is with the reference, right, जो भी है पढ़ सकते हैं आप। बट हाँ, इंपॉर्टेंट बात क्या है कि कंपनी ने सबको रजिस्टर्ड आपका जो मेल आईडी है उस पर मेल सेंड कर दिया है कि आप एलिजिबल है for the shareholder category. तो फुल आपको ये तो समझ में आ गया, आ गया होगा इस Video को देखकर कि कौन-कौन एलिजिबल है और किन के पास अब चांस है शेयर होल्डर कैटेगरी में अपना आईपीओ लगाने का। अब समझ, समझेंगे हम ये कि हम कौन-कौन सी कैटेगरी में लगा सकते हैं, ठीक है।
So the first thing is कि देखिए सबसे बड़ी बात शेयर होल्डर कैटेगरी के अंदर दोस्तों अलॉटमेंट की जो प्रक्रिया है वो है किसके तहत, प्रपोर्शनेट के तहत। मतलब किस तरीके से होगा अलॉटमेंट, प्रपोर्शन में दोस्तों अलॉटमेंट होता हुआ नजर आएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। प्रपोर्शन में किस तरीके से, प्रपोर्शन का मतलब ये है कि मान लीजिए शेयर होल्डर कैटेगरी के अंदर सब्सक्रिप्शन आता है around ten times for example, और यहाँ पर जो आपने आईपीओ में सब्सक्रिप्शन लगाया, मतलब आपने जो यहाँ पर अप्लाई किया है, आपने अप्लाई कर दिया है फॉर थर्टीन लॉट्स फॉर एग्जाम्पल, तो आपको हंड्रेड परसेंट दोस्तों तीन लॉट मिल जाएंगे। क्यों? बिकॉज जितना सब्सक्राइब हुआ है उससे ज़्यादा आपने अप्लाई किया है। पहली बात तो आप शेयर होल्डर कैटेगरी के अंदर मोर देन थर्टीन लॉट्स नहीं लगा सकते। याद रखिएगा एक लॉट में टू हंड्रेड एंड फोर्टीन शेयर्स है, उसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा थर्टीन से, उस तरीके से कि जो आपकी वैल्यू है वो कितनी आनी चाहिए, वो दो लाख से कम आएगी, राइट। तेरह लॉट वरना फोर्टीन लॉट्स में तो आप याद रखिएगा एच एन आई कैटेगरी में चल जाते हैं। पहले तो फोर्टीन लॉट्स लगेंगे नहीं शेयर होल्डर कैटेगरी में। दूसरी बात, अगर यहाँ पर आपने, आपको लगाना है, राइट, तो आप सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको मैक्स तक जाना है। मैक्स तक मतलब कितना, तेरह लॉट अगर आप लगा सकते हैं, अगर आपके उतना पैसा है तो तेरह लॉट लगाइएगा। क्यों होगा ऐसा मैं कह रहा हूँ, बिकॉज सिंपल सी बात है, अलॉटमेंट प्रपोर्शन बेसिस पे होगा। जब अलॉटमेंट प्रपोर्शन बेसिस पे होगा तो ये बात ध्यान रखिएगा, जिसने तेरह लॉट लगाए, अगर तेरह गुना सब्सक्राइब हो गया तो क्या होगा, आपको पक्का मिलेगा। अगर पंद्रह गुना हो गया तो क्या होगा, अगर मान लीजिए सब्सक्रिप्शन आ जाता है फिफ्टीन टाइम्स, राइट, अगर पंद्रह टाइम्स दोस्तों ये जो शेयर होल्डर कैटेगरी है वो सब्सक्राइब हो जाती है और मैंने लगाया थर्टीन लॉट्स, तो होगा क्या कि पहले प्रेफरेंस आपको मिलेगी, देन उसके बाद जो प्रेफरेंस है वो दूसरों को मिलेगी जिसने बारह लॉट लगाए, जिसने फिर ग्यारह, then ten, then nine, then eight, then seven, तो ये वन तक जाएगा। तो सबसे ज़्यादा चांसेस किसके रहेंगे अलॉटमेंट आने के, जिसने दोस्तों यहाँ पर मैक्स लॉट लगाया उसके चांसेस सबसे ज़्यादा रहेंगे। क्यों कह रहा हूँ मैं ऐसा, बिकॉज अलॉटमेंट किस बेसिस पर है, अलॉटमेंट है on the basis of proportion. हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा, बाकी कैटेगरी फॉर एग्जांपल रिटेल में अगर आप लगाएंगे तो आपको मिलेगा allotment on the basis of lottery, right. किसी को नहीं पता कि किसको मिलने वाला है, लॉटरी पर है। भले आप दस लॉट भी लगाएंगे तब भी आपके चांसेस उतने होंगे जिसने एक लॉट लगा रखा है रिटेल के अंदर, बिकॉज रिटेल में तो मैक्स आपको एक ही लॉट मिलेगा। यहाँ पर ऐसा है कि अगर यहाँ पर दस टाइम सब्सक्राइब होती है शेयर होल्डर कैटेगरी और आपने तेरह लॉट के लिए अप्लाई कर दिया तो आपको एक लॉट आने का, अ, ती, तीन लॉट आने का माफ़ करेगा, दस टाइम अगर सब्सक्राइब होता है तो आने के चांसेस पूरे रहेंगे। क्यों? बिकॉज प्रपोर्शन में अलॉटमेंट है। होपफुली समझ में आ चुका होगा। अब मैं समझाता हूँ कि कॉम्बिनेशंस क्या क्या है। कॉम्बिनेशन में सबसे पहला तो आता है कि आप शेयर होल्डर कैटेगरी में लगाइए, या ये बात ध्यान रखिए जो शेयर होल्डर कैटेगरी जिनके पास भी है अप्लाई आप कर सकते हैं, आप एलिजिबल है, तो आपके पास दो कैटेगरी अप्लाई करने के लिए। पहली कौन सी है? पहली तो शेयर होल्डर कैटेगरी है। इसी के साथ साथ आप चाहे तो एक और कैटेगरी में लगा सकते हैं जिसका नाम है बिग एच नाइन। आप इन दोनों के अंदर अपनी एप्लीकेशन लगा सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर बिग एच नाइन जितना आपके पास पैसा नहीं है तो फिर आप जा सकते हैं shareholder category plus small H N I. आप स्मॉल एच एन आई में भी लगा सकते हैं, प्लस शेयर होल्डर कैटेगरी में तो लगा ही सकते हैं। तो इसका फ़ायदा क्या होगा शेयर होल्डर कैटेगरी का, अगर आप सिर्फ एक ही कैटेगरी में लगा पा रहे हैं? इसका फ़ायदा यही है कि आप दो कैटेगरी में लगा सकते हैं। पहली तो हो गई shareholder and second is small H N I.
तीसरी कैटेगरी में आप जिसमें अप्लाई कर सकते हैं वो है दोस्तों शेयर होल्डर प्लस रिटेल। जी हाँ, आप इन दोनों कैटेगरी में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बात ध्यान रखिए, आपके पास तीन कॉम्बिनेशन है, मैं नहीं कह रहा कि इन तीनों में लगा सकते हैं, इन तीनों में से आपको एक कॉम्बिनेशन चूज करना है आपके पास जितने पैसे उसके हिसाब से, बिकॉज ये बात ध्यान रखिएगा आपके पास एक चांसेस एक्स्ट्रा रहने वाला है, right. You may also apply under the shareholder cata, quota and simultaneously bid in the retail category. This is the best suited if you are trying your luck at many categories for an allotment. क्यों ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है, उसके पीछे का रीज़न है कि रिटेल कैटेगरी के पास सबसे बड़ा पोर्शन है और रिटेल के अंदर अलॉटमेंट आने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा। नो डाउट थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो गया, लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है, मंडे से आईपीओ ओपनिंग है एंड सारे जो डाउट्स है वो आपके क्लियर होने चाहिए। होपफुली आपके इस वीडियो से डाउट क्लियर हो चुके होंगे। हम यहाँ पर एक डिटेल वीडियो कल लेकर आएंगे Bajaj Housing Finance के आईपीओ के ऊपर, तो वो भी ज़रूर देखिएगा बिकॉज उसमें हम कंपनी के बारे में बात करेंगे इन डेप्थ, राइट। तो इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.